सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों मेरे पास आप लोगों के बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहे थे इस चीज़ को लेकर कि आप अपने मोबाइल में एप्लीकेशन को कैसे हाइड कर सकते हो। आपके पास कोई भी मोबाइल हो दोस्तों, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, किसी भी कंपनी का मोबाइल हो तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस आपके पास एक android मोबाइल होना चाहिए। वो चाहे किसी भी कंपनी का हो, Oppo, Xiaomi, Redmi, Vivo, Samsung, कोई भी कंपनी हो, आपको इस प्रॉब्लम का 101% वर्किंग सॉल्यूशन देने वाला हूं दोस्तों। और आज के बाद आपको कहीं पर भी इस टॉपिक पर भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको दो तरीके बताऊंगा दोस्तों। एक तरीका वो होगा जिसमें कि जो आपके पास खुद का मोबाइल है उसमें ही ऑप्शन दे के रखा हुआ है कंपनी ने, लेकिन आपसे उसको यूज करना नहीं आ रहा है या आप उसको ढूंढ नहीं पा रहे हो अपने मोबाइल के अंदर। और दूसरा तरीका दोस्तों होगा कि यदि आपके मोबाइल के अंदर ये फीचर नहीं दे रखा कि आप अपने मोबाइल में किसी भी एप्लीकेशन को कैसे हाइड करें, ओके, तो फिर आपको क्या करना है अपने मोबाइल में जिससे कि आप किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो। व्हाट्सएप को हाइड करना चाह रहे हो उसको कर सकते हो, instagram को कर सकते हो, फेसबुक को कर सकते हो, मतलब किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हो। ये मैं आपको केवल एक एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूं। अब कैसे आपको ये करना है, वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, ध्यान से समझना दोस्तों, बहुत ही बारीक सी चीज है लेकिन बहुत ही मोटी चीज है, ओके। तो अब दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना, ध्यान से समझना। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों यहां पर आपको अपने मोबाइल में ऐप को हाइड करने के लिए करना क्या है, अब थोड़ा ध्यान से समझना, जो मैं आपको समझाने वाला हूं उसको ध्यान से देखना, ओके। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि यार ये बहुत ही छोटी सी नॉर्मल सी बात है। जी हाँ, बिल्कुल नॉर्मल सी बात है, लेकिन जिन लोगों को करना नहीं आता उनके लिए बहुत ही बड़ी बात हो जाती है, ओके। तो दोस्तों यहाँ पर जिनके मोबाइल में फीचर है वो लोग तो कर भी लेते हैं, लेकिन जिनके मोबाइल में फीचर नहीं है वहां पर ऐप को हाइड करना बिल्कुल पॉसिबल, मतलब इम्पॉसिबल वाला काम हो जाता है। लेकिन ये पॉसिबल है यदि आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो, ओके। कुछ लोग कोशिश करते हैं लेकिन उनको वो पेड सिस्टम मिलते हैं, यानी कि पैसे देने पड़ते हैं उस काम के लिए, लेकिन मैं आपको बिल्कुल फ्री बताने वाला हूं, उसके लिए आपको कुछ भी पैसा पे नहीं करना होगा, ओके। सबसे पहले जान लीजिए कि यदि आपके मोबाइल में पहले तरीके से सेटिंग दे रखी है, पहले तरीका क्या है, यदि आपके मोबाइल में सेटिंग है ऐप को हाइड करने की, तो आपको एप्लीकेशन को हाइड कैसे करना है, ओके। जैसे कि दोस्तों मेरे मोबाइल में यहां पर यदि मैं इस तरीके से अपनी स्क्रीन को दबाए रखता हूं, ओके, मेन स्क्रीन को यहां पर देखिए दोस्तों, मेन स्क्रीन को हम दबाए रखते हैं तो यहां पर होम सेटिंग का एक फीचर आ जाता है। होम सेटिंग पर यदि क्लिक करते हैं तो यहां पर दोस्तों मैं जाता हूं तो यहां पर आप देखेंगे कहीं भी हाइड ऐप का ऑप्शन नहीं है इस वाले मोबाइल में। ये मोबाइल है दोस्तों वीवो का, ओके। इसी तरीके से दोस्तों यदि यहाँ पर मैं सैमसंग का मोबाइल उठाता हूँ, स्क्रीन को यहाँ पर दबाकर होल्ड रखता हूँ और यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन में जाता हूँ तो यहाँ पर ये दोस्तों आप लोग देख सकते हो हाइड ऐप का ऑप्शन मिल गया है। और यहाँ से हम किसी भी एप्लीकेशन को यदि सिलेक्ट करेंगे तो वो हाइड हो जाएगी और वापस से उसको अनहाइड करके हम यूज कर सकते हैं, ओके। लेकिन इस वाले मोबाइल में फीचर नहीं है। और यदि बात करूं इस वाले मोबाइल की, तो इसको यदि मैं स्क्रीन को होल्ड रखता हूं और इसके यहां पर मेन्यू में जाता हूं, ओके, तो यहां पर आप लोग देखेंगे इसमें भी हाइड ऐप का एक ऑप्शन दे रखा है, ओके। और यहां से जाकर आप स्टार्ट करके पासवर्ड बना के अपना एक, ओके, आप यहां से अपने ऐप को जो है हाइड कर सकते हो। ओके, लेकिन दोस्तों बात करेंगे जिनके मोबाइल में ये फीचर नहीं दे रखा है एप्लीकेशन को हाइड करने वाला, इस वाले मोबाइल में भी है ऑप्शन एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। ओके, इसमें नहीं है, और दोस्तों इस वाले मोबाइल में भी ऑप्शन है। ओके, तो जिनके मोबाइल में नहीं है उनको अब क्या करना है, थोड़ा ध्यान से देखना है। ओके, अब दोस्तों आपको देखना है ध्यान से करना क्या है आपको। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का जो लॉन्चर है, लॉन्चर क्या रहता है ये जिससे हम यूज करते हैं अपने होम स्क्रीन पर, यूआई वही रहेगा आपके मोबाइल का, कुछ भी नहीं चेंज होगा। आपको लॉन्चर चेंज करना होगा, यानी कि एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा आपको अपने मोबाइल के अंदर, जो कि बिल्कुल फ्री है और जिससे आप बहुत ही आसानी से किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हो। प्ले स्टोर में बहुत सारी एप्लीकेशन है लेकिन वो अब वर्क नहीं कर रही है। मैंने बहुत सारी ट्राई किया क्योंकि आप लोगों का कमेंट आ रहा था और मुझे इसका 101% सोल्यूशन आपको देना था। ओके, तो मैंने बहुत ही सर्च किया इस टॉपिक पर, तब जाकर ये वीडियो बनाई। आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक एप्लीकेशन का लिंक आपको दे रखा है। ओके, जाइए उसको डाउनलोड कीजिए। यूट्यूब पर देख रहे थे तो नीचे की साइड, फेसबुक पर देख रहे थे ऊपर की साइड डिस्क्रिप्शन रहता है, डिस्क्रिप्शन पर डायरेक्ट ही मैंने आपको लिंक दे दिया एप्लीकेशन का, क्योंकि प्ले स्टोर में इस नाम की भी बहुत सारी एप्लीकेशन है जो कि अच्छे से वर्क नहीं करते, इसलिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके पहली बार ओपन करेंगे, इस तरीके से ये एप्लीकेशन ओपन जो है यहाँ पर हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, स्टार्ट आएगा लिखा हुआ, स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट पर क्लिक करना है, एक्सेप्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर ये जो लॉन्चर है ये आपका जो डेस्कटॉप रहेगा, यानी कि आपका जो मोबाइल रहेगा उसमें तब्दील हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके से आपका जो मोबाइल है उसका लुक बन जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, देखिए अब यहाँ पर इस तरीके से आने के बाद जैसे स्क्रीन आ जाएगी, ये समझने वाली बात है, लोग इसको यूज नहीं कर पाएंगे वरना। ओके, तो यहाँ पर आकर आपको अपने मोबाइल की स्क्रीन को इस तरीके से दबाकर होल्ड रखना है और यहाँ पर आएगा डेस्कटॉप सेटिंग के नाम से ऑप्शन, डेस्कटॉप सेटिंग पर आपको चले जाना है। ओके, अब यहाँ पर दोस्तों क्या ऑप्शन आएगा, देखिए यहाँ पर आएगा सेट ए डेस्कटॉप डिफॉल्ट डेस्कटॉप, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इसके बाद जो हमने लॉन्चर्स यानी कि एप्लीकेशन को डाउनलोड किया, ओके, वो ऊपर की साइड आएगी, इसको सिलेक्ट करना है। अब दोस्तों क्या होगा, ये हमारे फ़ोन में डिफ़ॉल्ट एक्टिवेट हो जाएगी। अब हम जो है एप्लीकेशन को हाइड करने वाला फीचर को यूज कर पाएंगे अपने मोबाइल के अंदर। वो जो फीचर है वो अब आपके मोबाइल में आ चुका है। अब उसको आप निकालेंगे कैसे, अब वो थोड़ा ध्यान से देखना। ओके दोस्तों, ये मत समझना कि इस, इस वाले मोबाइल में मैंने आपको नहीं दिखाया क्योंकि इसमें फीचर नहीं था, क्योंकि दोस्तों ये अच्छा नहीं लगता है वीडियो बनाते समय, ये वाला मोबाइल अच्छा लगता है इसलिए मैंने इसको यूज किया। फर्क कोई नहीं पड़ता क्योंकि हम थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं, क्योंकि हमारे मोबाइल में ये फीचर नहीं है, हमें उसको लाना है अपने मोबाइल के अंदर। ओके, तो लाएंगे कैसे, वही तरीका मैंने अब तक आपको बताया। अब इसको यूज कैसे करेंगे, देखिए मान लीजिए कि मेरे मोबाइल में ये बहुत सारी एप्लीकेशन है, इसमें चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, जैसे कि यहाँ पर दोस्तों आप, आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले जो भी परमिशन है उसको अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे मेरे मोबाइल में व्हाट्सएप है, ये ऊपर ही व्हाट्सएप आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, व्हाट्सएप को हाइड करेंगे। ओके, तो यहाँ पर करना क्या है, देखिए सिंपली अपने जो मोबाइल की स्क्रीन है उसको दबाकर इस तरीके से होल्ड रखना है। ओके, फिर यहाँ पर आएगा डेस्कटॉप सेटिंग का ऑप्शन, इस पर आपको चले जाना है। ये वैसे एक तरह का लॉन्चर है, इसमें तरह तरह की सेटिंग मिलेगी आपको, जो कि आप अपने मोबाइल को कस्टमाइज कर सकते हो, सुंदर बना सकते हो। ओके, तो यहाँ पर एप्लीकेशन को हाइड करने के लिए आपको देखिए एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा icon cache. Okay, icon cache. Okay, तो यहाँ पर देखिए आइकॉन कैश वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों प्लस का ऑप्शन मिलेगा आपको, प्लस के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपकी सारी एप्लीकेशन आ जाएगी। अब यहाँ पर जो भी एप्लीकेशन आपको हाइड करनी है आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मैं करना चाहता हूँ व्हाट्सएप को करना चाहता हूँ, और यहाँ पर दोस्तों ये वूट ऐप है जिस पर हम फिल्म देखते हैं उसको करना चाहता हूँ। ओके, यहाँ पर twitter है, twitter को करना चाहता हूँ। मैंने तीन एप्लीकेशन को हाइड कर दिया है। अब यहाँ पर हम चले जाते हैं बैक, ये तीनों यहाँ पर हाइड ऐप वाली लिस्ट में आ चुकी है। अब हम चले जाते हैं अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर। ओके, हम यहाँ पर आ चुके हैं। अब दोस्तों देखिए, देखते हैं व्हाट्सएप हमें मिलता है या फिर नहीं मिलता है। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कहीं भी व्हाट्सएप का ऑप्शन आपको नहीं दिखाई देगा। ओके, क्योंकि हमने उसको हाइड कर दिया है। ओके, डब्लू से स्टार्ट होता है, मैं डायरेक्ट डब्लू पर आ चुका हूँ। यहाँ पर देखिए डब्लू वाले पर डब्लू, ये डब्लू ए बिजनेस व्हाट्सएप है, लेकिन जो व्हाट्सएप है वो नहीं है। वोट एप्लीकेशन को हमने हाइड किया था तो वी पर चला जाता हूँ डायरेक्ट ही। यहाँ पर ये आप देख सकते हो ये वी से स्टार्ट है, यहाँ पर वाइगर आइकन है, वॉइस रिकॉर्डर है, लेकिन वी से कहीं भी वोट एप्लीकेशन नहीं है। चलिए मैं आपको सर्च करके दिखाता हूँ एप्लीकेशन को। वोट को सर्च करेंगे, ओके, तो कहीं भी वोट जो है एप्लीकेशन नहीं आ रही है। डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है क्योंकि वो हाइड हो चुकी है। व्हाट्सएप को सर्च करेंगे, ओके, व्हाट्सएप, तो व्हाट्सएप को सर्च किया, व्हाट्सएप बिजनेस दिखा रहा है क्योंकि मैं व्हाट्सएप बिजनेस भी यूज़ करता हूँ। व्हाट्सएप इसमें अब हाइड हो चुका है। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों आप कुछ भी हाइड कर सकते हो, और जब दोबारा से आपको अनहाइड करना हो, ओके, उस चीज़ को यूज करना है तो आप इससे इसी तरीके से आप चले जाएंगे, डेस्कटॉप सेटिंग पर चले जाएंगे और यहीं पर ही जाकर आइकॉन कैश वाले सेटिंग से इसको यहाँ पर करेंगे क्लिक और यहाँ से ये टिक वाला जो है ऑप्शन को हटा देंगे। तो मैंने सबको हटा दिया है। अब वापस से देखते हैं, आप देख सकते हो व्हाट्सएप डायरेक्ट यहाँ पर आ चुका है, वूट भी आ चुकी है। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों आपको यूज़ करना है ये फीचर जो कि आपके मोबाइल में नहीं है, लेकिन इस तरीके से आप उसको यूज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इसके अलावा कोई तरीका नहीं है दोस्तों। और भी लॉन्चर है लेकिन वो पेड है, वो पैसे मांगते हैं आपको हाइड करने के लिए, और जो एप्लीकेशन है वो 32 बिट पर चल रही है अभी, 62 बिट पर बहुत ही एप्लीकेशन कम है और है भी तो वो सपोर्ट नहीं कर रही है एप्लीकेशन जो है मोबाइल के वर्जनों में। ओके, तो यहाँ पर ये इसलिए गंभीर समस्या बन गई थी, मैंने सोचा वीडियो बना देता हूँ। तो यही तरीका है, बात मानना ऐसी कोई एप्लीकेशन नहीं है जो कि डायरेक्टली हाइड करेगी, वो फिर कॉपी करेगी, उसका डाटा वहां पर लेकर जाएगी, दो दो अकाउंट बनवाएगी, तो उससे बढ़िया है ये वाला, बहुत ही सिंपल है। ओके, I hope ये कुछ आपकी समझ में आया होगा। ओके, जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, ओके, यही तरीका है, यही समझाने की कोशिश कर रहा था। I hope ये वीडियो आपको अच्छे लगे, को मिला हो तो वीडियो को लाइक करना। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।